Priyanka और अंकित का प्यार सिर्फ कैमरा के लिए था। ये लोग जो कर रहे थे ये सब कुछ ढोंग था और ये गेम के लिए था ताकि बाहर इनके नाम के ट्रेंड चलें। कुछ ऐसा ही अर्चना कहती नजर आ रही है दोस्तों। चलिए बात करते हैं। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं Aditi शर्मा। तो दोस्तों यहाँ पर अर्चना सुबह सुबह एक बार फिर से प्रियंका की ही बातें करती नजर आ रही है। वो चाहती है कि प्रियंका से उसकी भिड़ंत हो, उसे प्रियंका से फुटेज मिले और उसके लिए वो कुछ भी कर रही है। यहाँ पर एक बार फिर से वो पर्सनल लेवल पर जाकर प्रियंका के बारे में बातें कर रही है कि ये तो कह रही थी कि हमने तो दो साल से बात नहीं की, फिर शो में आने के बाद कैसे अचानक से बातचीत हो गई, ऐसे तो नहीं होता है। ऐसे तो फिर हम भी अपना लव एंगल चला सकते थे। यहाँ मेरा और शिव का तो मस्त लव एंगल चलता, मैं भी बना सकती थी गेम के लिए, बाहर जाकर मैं तुझे नहीं जानती, तू मुझे नहीं जानता। तो यहाँ पर प्रियंका और अंकित का जो प्यार था वो सिर्फ कैमरा के लिए था और गेम के लिए था, ताकि लोग इन्हें बाहर पसंद करें, क्योंकि लोगों को रोमांटिक कपल्स पसंद आते हैं। यहाँ पर सौंदर्या ने अर्चना को करेक्ट भी किया कि उसने ऐसा नहीं कहा था कि दो साल से बात नहीं की, उसने ऐसा कहा था कि दो साल तो हमने साथ में काम किया, पाँच महीने से हमारी बात नहीं हो रही थी। लेकिन यहाँ अर्चना को अपने अलग मजे लेने हैं दोस्तों। अंकित के घर से बेघर होने के बाद भी अर्चना की जलन कम नहीं हो रही है। वो अंकित को भुला नहीं पा रही है और उन्हीं की बातें करती नजर आ रही है। आप सभी को क्या है कहना, कमेंट्स में जरूर बताइए।